Dear children, Assalamu alaikum. Hope you all will be fine by the grace of Almighty Allah. Now today our topic is Prophet Muhammad, peace be upon him, from 6th class English. तो बच्चों ये सिक्स क्लास की इंग्लिश से ये लिया गया टॉपिक है तो Prophet Muhammad peace be upon him. तो कल हमने इसका फर्स्ट पार्ट पढ़ा था, उसी के आगे हम इसको आज कंटिन्यू कर रहे हैं। तो उसके आगे इस तरह से है, Children what happened after that. तो बच्चे पूछते अपनी नानी से कि उसके बाद क्या हुआ। नानी, well like his uncle Muhammad peace be upon him also adopted trade as his profession. तो अपने चाचा की तरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी तजारत को अपना पेशा बना लिया। He peace be upon him took the merchandise with other caravan to different places and every time earned a good profit. तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपना सामान लेके दूसरे काफ़िलों के साथ मुख्तलिफ़ जगहों पे जाते थे इसको बेचने के लिए, तो हर बार इन्हें अच्छा मुनाफा होता था। All the people appreciated his peace be upon him honesty, truthfulness and straightforwardness. तमाम लोग इनकी हौसला अफजाई करते थे इस बारे में कि ये बड़े ही ऑनेस्ट और सच्चे सीधे इंसान हैं। That time a rich widow Khadija raziallahu anha who had heard a great deal about Muhammad peace be upon him honesty sent him with her merchandise to Syria. तो उस वक़्त की बात है कि एक बहुत ही अमीर बेवा थी जिनका नाम हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा था। तो उन्होंने जब इनकी ऑनेस्टी के सच्चाई के बारे में, दयानतदारी के बारे में सुना तो उन्होंने अपना सामान दे के इनको सीरिया भेज दिया बेचने के लिए। हर सर्वेंट अकॉम्पनीड हिम, तो अपना नौकर भी साथ भेज दिया। It was the second time that Muhammad peace be upon him was going to Syria. ये दूसरी बार थी जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीरिया गए। On their way the caravan stopped near a church. रास्ते में उनका काफ़िला जो था वो एक गिरजाघर के सामने रुका। A priest there started observing Muhammad peace be upon him very keenly. तो वहाँ पे जो उस चर्च का पादरी था, पुजारी था, तो उसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ी गौर से देखना शुरू किया। All the children, Nani was he the same priest who had seen Muhammad peace be upon him for the first time with his uncle? नानी के क्या ये वही पादरी था जिसने पहली बार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने चचा के साथ देखा था?
नानी, No I don't think he was the same priest. नहीं, मैं नहीं जानती कि ये वही पादरी था। He was somebody else. ये कोई और था। Anyway people got suspicious and began to shout. किसी वजह से लोगों को कुछ शक सा हुआ तो उन्होंने चिल्लाना शुरू किया। The priest took shelter at the roof of the church and from there assured the people that he meant no harm. तो उस पादरी ने क्या किया, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी गिरजाघर की छत के नीचे जगह दी, जहाँ पे उसे ये इत्मीनान था कि अब लोग इन्हें कोई नुकसान नहीं पहुँचा सकते। But was comparing the description of the last prophet as given in the Bible, लेकिन वो इस बारे में सोचने लगा कि जो डिस्क्रिप्शन, जो निशानियाँ या फीचर्स जो बाइबल में लिखे गए हैं लास्ट पैगंबर के बारे में हैं, तो with the feature that he had found in Muhammad peace be upon him, तो जो इसने जो निशानियाँ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में देखी तो उनके बारे में ये सोच रहा था कि लास्ट पैगंबर की यही निशानियाँ हैं। शबनम, नानी you mention the Bible before also, what is it? Shabnam पूछती है, नानी आपने बाइबल के बारे में पहले भी जिक्र किया तो ये क्या है? नानी, Oh I am sorry I forgot to tell you. मुझे माफ़ करना, मैं आपको बताना भूल गई। The Bible is the religious book of the Christians. तो ये बाइबल जो है ये ईसाइयों की मजहबी किताब है। The followers of Jesus Christ peace be upon him, जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को मानते हैं। All the children, oh Nani, the priest was in no doubt that Muhammad peace be upon him was going to be that last prophet. तो प्रीस्ट जो था उसे अब कोई शक नहीं था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है यही लास्ट पैगंबर हैं। On hearing this the people felt relieved. ये सुन के लोगों को बहुत दुख हुआ, गुस्सा हुआ। And after selling his merchandise Muhammad peace be upon him returned to Makkah. जब अपना सामान उन्होंने फ़रोख्त किया तो उसके बाद वो वापस मक्का चले गए। खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा servant talked very high of Muhammad peace be upon him honest dealing during his trade trip to Syria. तो अब जो खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा का नौकर जो था जब वापस आया तो उसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऑनेस्ट जो थे, ऑनेस्टी जो थी उसके बारे में आके घर खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा को बताया। Because of his honesty and truthfulness and good dealing, Muhammad peace be upon him came to be known as Amin. तो उनकी दयानतदारी, सच्चाई और अच्छाई अच्छाई की वजह से उन्हें अमीन के नाम से जाना गया, यानी द कस्टोडियन, मुहाफ़िज़। Khadija रज़ी अल्लाह अन्हा was so impressed that she decided to marry him. तो खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा इस बात से बहुत मुतास्सिर हुई तो उन्होंने उनसे शादी करने का फ़ैसला कर लिया। At that time she was forty and Muhammad peace be upon him was only twenty five. तो उस वक़्त खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा की उम्र जो थी चालीस साल थी और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र ट्वेंटी फाइव यानी पच्चीस साल की थी। Suleman oh it mean that Muhammad peace be upon him was very young. तो इसका मतलब है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे वो अभी नौजवान थे। नानी yes fifteen years younger than Khadija रज़ी अल्लाह अन्हा। खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा से पंद्रह साल छोटे थे। The marriage took place, शादी हुई। After marriage the husband and wife spend their wealth generously to help the poor and needy. तो मियाँ बीवी ने अब शादी के बाद क्या किया, क्योंकि वो सखी थे, सखी होने की वजह से उन्होंने अपनी तमाम की तमाम दौलत जो थी गरीबों और ज़रूरतमंदों में तकसीम कर दी। And they lived a fragile very fragile life. तो ख़ुद जो थे वो फ़कीराना ज़िंदगी गुजारने लगे। All the children how interesting Nani, a rich couple giving all their riches to the poor, we haven't heard of such a thing before. कितनी दिलचस्प बात है नानी कि एक अमीर जोड़ा जो था उन्होंने अपनी तमाम दौलत जो थी गरीबों में बांट दी, पहले हमने कभी भी ऐसा नहीं सुना। नानी ओह यस हाँ, the couple would spend most of their wealth for others and lived a hard life for themselves. तो नानी क्या कहती, हाँ ये सच है कि मियाँ बीवी ने अपनी तमाम दौलत जो थी वो दूसरों में बांट दी और ख़ुद जो थे वो सख्ती का वक्त गुजारने लगे। सुलेमान नानी didn't they have children? नानी क्या उनके बच्चे नहीं थे? नानी ऑफ कोर्स they had, हाँ उनके बच्चे थे। फ्रॉम खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा Muhammad peace be upon him got two sons and four daughter. Khadija रज़ी अल्लाह अन्हा से उन्हें दो लड़के और चार लड़कियां हुई। The sons namely Qasim and Abdullah died young. उनके लड़के जिनका नाम कासिम और अब्दुल्ला था उनकी बच जवानी में भी उनकी वफ़ात हुई होगी। वाइल ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा, उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह अन्हा, रुकैया रज़ी अल्लाह अन्हा एंड फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा were all married and had children. तो वो चार उनकी जो बेटियां थीं उन सबों की शादी हुई और उनमें से बच्चे भी थे।
When Muhammad, peace be upon him, was 32 or 33, he started thinking about the universe and its creator. तो जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र बत्तीस या तैंतीस साल की थी तो उन्होंने ये सोचना शुरू कर दिया कि यूनिवर्स क्या है और उसके इसका बनाने वाला कौन है। He would spend days together in meditating in one of the caves called Hira. तो उन्होंने दिनों के दिन इसी गौर फिक्र में गुजार दिए एक गार में जिसका नाम गार हिरा है। One day at the age of forty, एक दिन क्या होता है जब उनकी उम्र चालीस साल की थी, when Muhammad peace be upon him was meditating in Hira, जब वो गार हिरा में इसी बात को सोच रहे थे, an angel appeared before him, तो उनके सामने एक फरिश्ता हाजिर हुआ, and asked him to read, उससे कहा कि पढ़ो, उनसे कहा कि पढ़ो। Muhammad peace be upon him said I can't read, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैं नहीं पढ़ सकता। The angel embraced him and repeated the same words thrice, तो उस फरिश्ते ने क्या किया, इनको अपनी आगोश में लिया, गले लगाया और यही अल्फाज जो थे तीसरी बार दोहराए, यानी कि टू रीड, पढ़ो। तो आज यहीं पे क्लोज़ करते हैं। अल्लाह हाफिज़।